हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। मैं आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी सीरीज को, जिसका नाम है Vocabulary ekdum basic se, जिसमें मैं आपको वोकैब पढ़ाता हूँ एकदम बेसिक लेवल से यूजिंग पी टेक्निक्स। ये पी टेक्निक्स क्या है तो क्लास में आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अगर आप हमारे क्लास का जुड़े होंगे तो आपको पहले से पता होगा, अगर नहीं जुड़े होंगे तो मैं आपको आज के क्लास में समझा भी दूंगा, दिखा भी दूंगा और बता भी दूंगा, ठीक है। तो क्लास शुरू करने से पहले हम लोग जान लेते हैं कि आज के क्लास में हम लोग क्या-क्या डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे हम लोग Antonyms और Synonyms की। तो आपको पांच वर्ड होंगे, उसके कुछ मैं Antonyms बताऊंगा, कुछ Synonyms बताऊंगा, जिसमें हार्डली हमें पाँच से आठ मिनट लगने वाला है, ठीक है। कम भी लग सकता है, लेकिन आप मान लो कि पाँच से आठ मिनट तो मिनिमम लग जाएगा। उसके बाद हम लोग वन वर्ड डिस्कस करेंगे, जिसमें आपको पाँच मिनट लग जाएंगे। इडियम एंड फ्रेजेस में भी हार्डली पाँच मिनट लगेंगे। फिर एक पेंडोरा बॉक्स होता है, जिसमें मैं exam ओरिएंटेड आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल या जो भी कह लो मैं आपको वो बताता हूँ, तो उसमें भी दो मिनट तो हार्डली आपके लग ही जाएंगे। उसके बाद आता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सेशन, जिसमें मैं आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करवाता हूँ, vocab के सारे करवाता हूँ, और हर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको मिलते हैं मात्र और मात्र दस सेकेंड, ठीक है। तो चलिए, आपके लिए एक चैलेंजिंग टास्क है कि आप टेन आउट ऑफ टेन स्कोर कर पाते हो या नहीं, या नाइन क्वेश्चन हो गए तो नाइन आउट ऑफ नाइन कर पाते हो कि नहीं विद इन टाइम पीरियड, ठीक है। तो आइए इस चैलेंजिंग क्लास को शुरू करते हैं और जानते हैं कि आज का पहला वर्ड हमारा vocab का कौन सा है। रेडी हो? तो आज का जो पहला वर्ड है वो है इकोनॉमिकल। इकोनॉमिकल मतलब क्या होता है? किफ़ायती। जो चीज़ क्या हो आपके बजट में हो, बजट फ्रेंडली हो, क्या हो, सस्ता हो, थ्रिफ्टी हो, फ्रूगल हो, उसी को बोलते हैं क्या, किफ़ायती। थ्रिफ्टी, फ्रूगल, चीप, ये सब क्या है इसके Synonyms। बात कर लेते हैं कि इकोनॉमिकल का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है। तो कैसा है चीज, कैसा है, अभी तक मैं आपको बताता आ रहा हूँ, तो ऐसे आप रिलेट कर पा रहे हो कि कैसा है, तो किफ़ायती है, तो क्या होगा, ये एडजेक्टिव होगा, ठीक है। इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, ये एडजेक्टिव है। बात कर ले इसके Antonyms की, तो क्या क्या हो जाएगा, एक्स्ट्रावैगेंट, ठीक है, जो अधिक से ज्यादा खर्च करता होगा, स्क्वेंडर, पैसों को पानी की तरह बहा देता है, वेस्ट बर्बाद कर देना, ये सब क्या है, इकोनॉमिकल के Antonyms हैं। ओके, जैसे मॉल में जाते हो तो आप सबसे इकोनॉमिकल सेक्शन में जाते हो, जहाँ पे आपको सारी चीजें सस्ती सस्ती मिल जाए, buy one get one free वाला होता है, नाइन्टी नाइन वाला स्टोर होता है, क्योंकि वो इकोनॉमिकल होता है, आपके लिए किफ़ायती होता है। आई होप आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट वर्ड है एक्सटेसी। एक्सटेसी मतलब क्या होता है? परम आनंद, ठीक है। जॉय, हैप्पीनेस, ब्लिस, इंग्रॉसमेंट, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। जब आप बहुत ज़्यादा अत्यधिक खुश हो जाते हो, ठीक है, बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाते हो, उसी को बोलते हैं एक्सटेसी, ठीक है। कुछ फिगर्स दे रखा है मैंने, ठीक है, यही पिक्चर टेक्निक है कि मैं आपको उससे रिलेटेड कुछ पिक्चर भी दिखाता हूँ ताकि आप उसको रिलेट करके चीज़ों को दिमाग में फिट कर सकते हो। तो बात कर लेते हैं कि एक्सटेसी का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है। तो ये क्या है, एक नाउन है, ठीक है। एक्सटेसी क्या है, एक नाउन है। इसके Antonyms क्या क्या हो जाएंगे, तो डिप्रेशन, सॉरो, जब आप दुखी हो जाते हो, हतोत्साहित हो जाते हो, वो ये सब इसके क्या हो जाएंगे, Antonyms हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है इफेस। इफेस मतलब क्या होता है, खत्म करना, ठीक है। जैसे कि आप ऐसे रिलेट कर लो, इसका फेस, इसका फेस तो मुझे पसंद ही नहीं है, इसको खत्म करो, इसको हटाओ, एबॉलिश करो, ठीक है। एबॉलिश, इरेज, मिटा दो इसको, ऑब्लिट्रेट कर दो, डिलीट कर दो, वाइप आउट कर दो, एलिमिनेट कर दो, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स हैं, ठीक है। वाइप आउट, रब आउट भी होगा, इसके सिनोनिम रब आउट भी बोल सकते हो आप, इसको मिटा ही दो, रब कर दो, ठीक है। एबॉलिश कर दो, प्रतिबंध लगा दो कि नहीं अभी इस चीज को नहीं करना है। तो इफेस के जो सिनोनिम्स हो जाएंगे वो abolish, erase, obliterate, delete, wipe out, eliminate, rub out हो जाएगा, ठीक है। जैसे देख पा रहे होंगे कि ये क्या कर रहा है, चीजों को यहाँ से मिटा रहा है, इरेज कर रहा है, खत्म कर रहा है। बात कर ले इसके Antonyms की, तो क्या हो जाएगा, कंस्ट्रक्ट। जब आप कुछ क्रिएट करोगे, कुछ बनाओगे, कंस्ट्रक्ट करोगे, तो ये सब इफेस के Antonyms हो जाएंगे, ठीक है। आप याद रखना है इसको। और बात कर लेते हैं इफेस की, तो इफेस क्या है, इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की, करना है, कुछ करना है, ये सब किस में आता है, वर्ब में, तो ये क्या है, वर्ब है, याद रखना। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है इफेक्ट। इफेक्ट मतलब क्या होता है, रिजल्ट, जो नतीजा होता है। तो इफेक्ट के सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे, रिजल्ट, आउटकम, कॉन्सिक्वेंस, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स हैं। आप कंफ्यूज मत होना अफेक्ट और इफेक्ट वाले वर्ड में। अफेक्ट होता है प्रभाव, ठीक है, और इफेक्ट होता है उस प्रभाव का जो नतीजा होता है। आप फिगर से देख लो, बिजली कड़क रही है, ये क्या एक इफेक्ट है, और इसका इफेक्ट क्या हुआ कि पेड़ जल गया, तहस नहस हो गया, ग्रीन पेड़ था। ओके, आई होप आपको चीजें क्लियर हो जाएगी इससे। बात कर लेते हैं इसके Antonyms की, तो क्या हो जाएगा, ओरिजिन, स्टार्ट, ठीक है। कोई चीज अभी अभी शुरू हुई है, कोई चीज स्टार्ट कर रहे हो, उसका नतीजा अभी final conclusion, consequence, outcome, result आपको नहीं पता है, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है इफिशियंसी। इफिशियंसी मतलब क्या होता है? क्षमता, दक्षता, कैपेबिलिटी, प्रोडक्टिव, ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है। ये काफी बार ssc ने पूछा, बहुत ही इजी वर्ड है, आप डे टू डे लाइफ में इसको यूज करते हो कि आपकी इफिशियंसी कितनी है, आपकी कैपेबिलिटी क्या है, ठीक है, आप कितने प्रोडक्टिव है, तो ये सब इसके सिनोनिम्स हैं। Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा इनकम्पिटेंस, अक्षमता, इनएबिलिटी, ओके, तो ये सब क्या है? इसके Antonyms है, किसके? इफिशियंसी के। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा वन वर्ड का सेशन है, ठीक है। तो क्या आप रेडी हो आज के वन वर्ड के लिए कि आज का पहला वन वर्ड कौन सा है? तो वही है जो मैंने आपको क्लास क्लास में होमवर्क दिया था और आप सभी लोगों ने सही से आंसर किया था। तो मैंने आपसे लास्ट क्लास में पूछा था a person without a home, a job और प्रॉपर्टी, उसको क्या बोलते हैं? तो उसको हम लोग बोलते हैं डेरेलिक्ट, आवारा व्यक्ति, जिसके पास ना कोई काम है, ना घर है, ना कोई प्रॉपर्टी है, तो वो आवारा की तरह घूमता रहेगा, उसी को बोलते हैं डेरेलिक्ट, ठीक है। ऐसे हिंदी में आप बोलते हो ना कहीं पे रहते हो तो डेरा, तो आपको कोई डेरा ही नहीं है, ठीक है, तो आप क्या हो? आवारा हो। ये मैंने आपको पहले भी बताया, कहाँ तो Antonyms Synonyms जो करवाया था डी वाले तब करवाया था। अगर आपने अभी तक वो क्लासेस नहीं देखी है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि इस वीडियो के एंड होने के बाद आप Playlist से जाके सारी क्लासेस को चेक करें, तो आपको और भी मजा आएगा। चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं कि नेक्स्ट वन वर्ड हमारा कौन सा है। तो हमारा जो नेक्स्ट वन वर्ड है, ज़्यादा चला गया, एक पीछे आइए। हमारा जो नेक्स्ट वन वर्ड है वो है डेरेलिक्शन। डेरेलिक्शन मतलब क्या होता है? कर्तव्य का त्याग। Okay, failing to discharge one's duty, जब आप फेल कर जाते हो अपनी ड्यूटी से, ठीक है, कर्तव्य का त्याग कर देते हो, उसी को बोलते हैं डेरेलिक्शन। ओके, नेक्स्ट है डेराइड। डेराइड मतलब क्या होता है? उपहास करना, ठीक है, to laugh at something in a cruel way, ठीक है, जब आप किसी का मजाक बनाते हो, उसको बली बुली करते हो, ठीक है, उसी को बोलते हैं deride. To laugh at something in a cruel way, उसी को बोलते हैं डेराइड। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डर्मेटोलॉजिस्ट। कौन होते हैं? जो त्वचा के विशेषज्ञ होते हैं, जो स्किन रिलेटेड डिजीज को ट्रीट करते हैं। A doctor who studies and treat skin disease, उसी को बोलते हैं डर्मेटोलॉजिस्ट। देख पा रहे होंगे आप फिगर से कि ये क्या है, डर्मेटोलॉजिस्ट है। ये देख रहा है कि इसके स्किन पे ये फोड़े कैसे आ गए हैं, ठीक है, इसके चेहरे पे ये निशान कैसे आ गए, स्कार्स कैसे आ गए, इसको कैसे खत्म करना है, ये सब चीज ये देख रहा है। तो ये क्या है, डर्मेटोलॉजिस्ट है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है डर्मेटोलॉजी। डर्मेटोलॉजी कौन होता है? त्वचा विज्ञान। लॉजी होता है स्टडी के लिए, ठीक है, याद रखना डर्मा फॉर स्किन और लॉजी फॉर स्टडी, ठीक है। तो scientific study of skin disease, जब आप स्किन डिजीज का स्टडी करते हो, ठीक है, उसी को बोलते हैं डर्मेटोलॉजी, त्वचा विज्ञान, the scientific study of skin disease. चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा ईडियम एंड फ्रेजेस का सेशन है। तो क्या आप रेडी हो आज के पहले ईडियम के लिए कि आज का पहला ईडियम कौन सा है? तो आज का पहला ईडियम है कैट्स विस्कर, ठीक है, बिल्ली की मूछें, ठीक है। तो क्या होता है, अत्यधिक प्रभावशाली होता है। बिल्ली बिना मूछ का अच्छा नहीं लगेगा, उसकी जो मूछें होती है वही उसकी शान होती है, वही बहुत ही प्रभावशाली होता है, बहुत ही इंप्रेसिव होता है, ठीक है। फिगर से देख पा रहे होगे आप ये बिल्ली की पूंछ है। तो कैट्स विस्कर मतलब क्या होता है, बिल्ली की मूछ है, ठीक है। तो बिल्ली की जो मूछ होती है वो क्या होती है, हाईली इंप्रेसिव होती है, to be highly impressive. I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है चेंज फॉर द बेटर, पहले से बेहतर। जब आप कोई भी चीज चेंज करते हो तो क्यों करते हो, बेहतर के लिए, ठीक है। तो पहले से जो चीज बेहतर हो उसी को बोलते हैं change for the better and improvement in the situation. जैसे कि कोविड का समय आया था तो ऑफलाइन जो टीचिंग थी, ट्रेनिंग थी, वो सब बंद पड़ गई थी, तो हम लोगों ने क्या किया, ऑनलाइन की तरफ स्विच कर दिया, ठीक है। तो चेंज फॉर द बेटर बोल सकते हो, ठीक। जैसे सेंटेंस देख लो, he has started drinking a lot less which is definitely a change for the better. चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है चेंज हैंड्स, मतलब क्या है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के पास जाना। हाथ बदल रहे हो मतलब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के पास जाता है। जैसे अगर आपने बचपन में ये रेस देखा होगा कि आप पार्टनर में रेस करते हो, आपके हाथ में एक फ्लैग होता है, दौड़ के जाना पड़ता है और अपने पार्टनर को फ्लैग देना पड़ता है। तो आप हाथ बदलते हो, फिर आपका पार्टनर भी चेंज होता है, वो फिर आपके लिए दौड़ता है, ठीक है। तो चेंज हैंड मतलब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के पास जाना, पास फ्रॉम वन पर्सन और owner to another. Okay, next बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है चेंज्ड कलर, ठीक है। जब आपका कलर चेंज हो जाता है, कब होता है, जब आप भयभीत हो जाते हो, आप जब डर जाते हो, टू गेट फ्राइटेन, ठीक है। बोलते हैं ना कि देखो कैसे ये डर के मारे इसका चेहरा लाल हो गया या गुस्से के मारे लाल हो गया। तो जब कलर चेंज होता है वो डर के कारण होता है, ठीक है। डर के कारण लोग पीले पड़ जाते हैं। तो चेंज कलर मतलब डर जाना, टू गेट फ्राइटेन। जैसे कोई भूत वूत देख ले बच्चा तो क्या होता है, डर जाता है। या कोई शॉकिंग न्यूज़ सुन ले आपकी मम्मी आपके बारे में तो क्या होती है, डर जाती है, उनके चेहरे का रंग उड़ जाता है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है चैप्टर एंड वर्स, मतलब क्या होता है, पूर्ण सटीक जानकारी। आपके पास चैप्टर की भी जानकारी और वर्स की भी जानकारी है, मतलब क्या है, आपके पास एग्जैक्ट रेफरेंस है या माइन्यूट डिटेल है, प्रोवाइडेड माइन्यूट डिटेल्स और एग्जैक्ट रेफरेंस, पूर्ण सटीक जानकारी, चैप्टर एंड वर्स। आपको चैप्टर भी याद है और वर्स भी याद है। He has such a sharp memory that he can narrate the story chapter and verse. ठीक है, स्टोरी का चैप्टर भी बता सकता है और उसके वर्स भी, काव्य जो होते हैं वो भी बता सकता है, वो इतना शार्प मेमोरी का है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा पेंडोरा बॉक्स होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं भानुमति का पिटारा। कुछ ऐसा पिटारा होता है, जब की इंसर्ट करते हैं इसमें, इस पिटारे में, तो ये ओपन होता है। तो इसमें से क्या निकलता है, अगर आप हमारे क्लास का रेगुलर जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि जब बॉक्स ओपन होती है तो उसमें से क्या निकलती है। अगर आप न्यू हो तो मैं आपको बता दूं कि इसमें से कोई बीमारी नहीं निकलता, इसमें से बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ निकलता है जो आपके exam के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। तो क्या निकलता है, हंड्रेड गोल्डन रूल्स, किसके, तो english grammar के। इसका यूज कहाँ आता है, तो एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को सॉल्व करने में। और आपके english के exam में या तो vocab आती है या फिर आपके पास एरर और डिटेक्शन वाले क्वेश्चन ही देखने को मिलते हैं या सेंटेंस इंप्रूवमेंट के। तो आपका कंप्लीट ग्रामर का क्या हो रहा है, यहाँ पे तैयारी हो रहा है vocab के साथ साथ। ठीक है, तो चलिए जानते हैं। अभी हम लोग यूजेज ऑफ एडवर्ब्स कर रहे हैं, noun, pronoun, verb, adjective already कर रखा है। ठीक, तो आज का जो रूल है वो क्या कह रहा है कि एगो जो होता है, एगो आपने देखा होगा, एगो ऑलवेज यूज होता है किसके साथ, तो पास्ट इंडिफिनिट टेंस के साथ। अगर कहीं पे एगो आपको देखने को मिले तो उस सेंटेंस को चुपचाप पास्ट इंडिफिनिट में चेंज कर देना। अगर वैसा नहीं होगा, पास्ट इंडिफिनिट टेंस में नहीं होगा, तो आप समझ लेना कि वो सेंटेंस गलत है। एगो तो पास्ट इंडिफिनिट, ठीक है, एगो होगा तो पास्ट इंडिफिनिट में होगा, ठीक है, अगर नहीं है तो वो गलत हो जाएगा। एग्जाम्पल से समझो, he has come a month ago, ठीक है, एगो लगा है तो ये क्या होना चाहिए था, पास्ट इंडिफिनिट में होना चाहिए। पी आई लिख देता हूँ, पास्ट इंडिफिनिट, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। करेक्ट सेंटेंस क्या हो जाएगा, आपको यहाँ पे वी टू लगाना पड़ेगा, ठीक है, पास्ट के लिए तो आप लगाते हो क्या, वी टू, तो वी टू लगाया, he came a month ago, तो ये करेक्ट हो गया। तो देख लेना जहाँ पे भी एगो लगा होगा तो आप चुपचाप खोजना कि ये पास्ट इंडिफिनिट है कि नहीं, टेंस नहीं होगा तो वो गलत होगा। ओके, चलिए।
नेक्स्ट हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सेशन है, ठीक है, जिसमें हम आज बात करेंगे ट्वेंटी फोर्थ जुलाई के शिफ्ट सेकंड की। तो चलिए जानते हैं कि आज का पहला क्वेश्चन कौन सा है। तो आज का पहला क्वेश्चन कह रहा है कि आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट ईडियम या फ्रेज बताना है इस वर्ड के लिए, ठीक है। वर्ड क्या है? Not to take things seriously. चार ऑप्शन है, pull someone's leg, second option है that's the last straw, take it with a grain of salt, your guess is as good as mine, ठीक है। और आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ दस सेकेंड इसको आंसर करने के लिए, और आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। तो फटाक से आंसर करना बहुत ही ईजी है। आई होप आप सब लोग आंसर कर पा रहे होगे आसानी से विद इन टाइम पीरियड में। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? Take it with a grain of salt, ठीक है। Not to take thing seriously. क्या करो आप, कोई भी चीज को सीरियसली नहीं ले रहे हो, मतलब क्या है, आप साल्ट का ग्रेन ले रहे हो, ठीक है। उसके लिए एक ईडियम है, take it with a grain of salt. अगर आप साल्ट का एक दाना लोगे मतलब कि आप चीजों को सीरियसली नहीं ले रहे हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आपको Antonyms बताना है किसका, डिसेबल्ड का, ठीक है। और चार ऑप्शन है, टाइडी, इन्फ्यूरिएटेड, क्लमसी, एक्साइटेड। ये मैंने आपको करवाया है लास्ट या सेकेंड लास्ट क्लास में, ठीक है। तो फटाक से आंसर करना बहुत ही ईजी है, और ये किया हुआ है तो आप लोग बड़ी आसानी से कर पा रहे होगे अभी तक आंसर। जिन्होंने क्लास की होगी तो उनके लिए तो ये हलवा था। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया हो। तो डिसेबल मतलब मैंने आपको बताया था मेसी, बिखरा हुआ, ठीक है, फ्लीटी, डर्टी, गंदा, ये सब होता है। तो इसका करेक्ट Antonyms क्या हो जाएगा? टाइडी। टाइडी मतलब क्या होता है? साफ। जो चीज टीडी होती है, टाइडी होती है, वो साफ होती है। डिसेबल का बताने का जरूरत नहीं है क्योंकि मैंने आपको प्रीवियस क्लास में बहुत ज़्यादा बताया है, इसके सारे Synonyms बताए हैं, Antonyms भी बताए थे, ठीक है। टाइडी भी बताया था, साफ सुथरा, क्लीन, ट्रांसलूसेंट। इनफ्यूरिएटेड मतलब क्या होता है? गुस्सा करना, ठीक है, क्रोध करना। आप बोल सकते हो एंगर, ठीक है, एंगर बोल लो, ठीक है। आप किसी चीज को इरिटेट कर देते हो, रॉयल बोल लो, ठीक है, इरिटेट करना। क्लमसी मतलब क्या होता है? अनारी, जो अनस्किल्ड हो, ठीक है, जिसके पास कोई स्किल ही नहीं हो, आर्टलेस बोल सकते हो, आर्टलेस बोल सकते हो, अनस्किल्ड बोल सकते हो, टैलेंटलेस बोल सकते हो, जिसके पास कोई टैलेंट ही नहीं है वो क्या है? टैलेंटलेस है। एक्साइटेड भी बताया था आपको, कल ही बताया था एक वर्ड एबुलिएंट, ठीक है। बुल देख क्या होता है? एकदम उत्तेजित होता है, ठीक है, उत्तेजित, एजिटेटेड, इलेटेड, सारा चीज बताया था। अगर आपने प्रीवियस क्लास किया होगा तो आपको पता होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आपको वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। वर्ड क्या है? कॉजिंग और एंडिंग इन डेथ, उसको क्या बोलते हैं? चार ऑप्शन है, फैटल, ग्रूसम, फॉस्टर, ग्रोटेस्क्यू। फटाक से आंसर करना, आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। ssc ने काफी बार इसको पूछा है, बहुत बार रिपीट हुआ है। ऐसा समझ लो हर बच्चे को ये तो याद ही होगा और आप बड़ी आसानी से एलिमिनेट भी कर पाओगे। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर किया होगा, किसी ने गलत नहीं किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फैटल। ठीक है, ग्रूसम क्या होता है? कोई भी चीज जो अनप्लीजेंट हो, ठीक है, बहुत ही शॉकिंग हो, उसी को बोलते हैं ग्रूसम। फॉस्टर क्या होता है कि ऐसे मान लो कि आप किसी बच्चे को देखा, आप लोगों ने उसको गोद ले लिया, ठीक है, लीगली आपने उसको गोद नहीं लिया, उस बच्चे को लाए, घर पे लाए, ठीक है, उसको पाला पोसा, लेकिन आप लीगली उसके पेरेंट्स नहीं है, उसी को बोलते हैं फॉस्टर। आपने सुना होगा फॉस्टर चाइल्ड वगैरह। ग्रोटेस्क्यू क्या होता है? स्ट्रेंज और ugly way that is not natural. ठीक है, स्ट्रेंज वे होता है किसी भी चीज को कहने का या कोई फेस बनाएगा जो नेचुरल नहीं होता, उसी को बोलते हैं ग्रोटेस्क्यू। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको Antonyms बताना है किसका, तो रेक्टिफाई का। ये भी बहुत ईजी है, चार ऑप्शन है, अल्टर, रीजन, मॉडिफाई, वर्सन। फटाक से आंसर करना, ये तो बहुत इजी पीजी हो गया, बड़ी आसानी से एलिमिनेट भी कर पा रहे होगे। ठीक है, फटाक से आंसर करना। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो रेक्टिफाई करना मतलब किसी भी चीज में क्या करना, सुधार करना। ठीक है, सुधार करना। तो सुधारते कैसे, उसको रिपेयर करते हो, उसको हल्का सा मॉडिफाई करते हो। ठीक है, अल्टर नहीं करते हो, याद रखना कि अल्टर इसके Synonyms नहीं है। इसका करेक्ट Antonyms क्या होगा, वर्सन, जब उस चीज को खराब कर देते हो। अल्टर में क्या करते हैं कि हम उसको बदल देते, कंप्लीटली चेंज कर देते। रेक्टिफाई सेम चीज होता है, उसमें थोड़ा सा फिर बदल करते, उसको मॉडिफाई करते, पूरा नहीं बदलते। और अल्टर में करते हैं पूरा का पूरा उसको बदल देते हैं, स्विच कर देना। ठीक है, जैसे कि आपका कोई स्विच है काम नहीं करता, पूरा का पूरा बदल देते हो। लेकिन कुछ चीजें होती है जैसे कि आपने लैपटॉप लिया, कुछ खराबी होती है तो आप उसको रिपेयर करते हो, उसको मॉडिफाई करते हो। ठीक है, आई होप आपको ये चीज़ क्लियर हो गई। रीजन मतलब कारण, मॉडिफाई आपको अभी बता ही दिया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट भी है आपको वन वर्ड ही बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। One who believes in faith. ठीक है, चार ऑप्शन है, रियलिस्ट, ऑमनिसेंट, एग्नोस्टिक, फैटलिस्ट। फटाक से आंसर करना, आपका टाइम स्टार्ट होता है आप। और हिंट दे देता हूँ कि इसके नाम में ही सारा कुछ छुपा है, फेथ से ही रिलेटेड कुछ वर्ड देखने को मिलेगा, वही आंसर।
तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया हो। तो उसको क्या बोलते हैं जो फेथ पे विश्वास रखता है? फैटलिस्ट। ठीक है, फैटल नहीं है, फैटलिस्ट है ये। ठीक है, रियलिस्ट जो रियल वास्तविकता को स्वीकारता है, ठीक है, जो वास्तविक सिचुएशन उसको स्वीकारता है। ऑमनिसेंट जिसके पास अनलिमिटेड नॉलेज है या बोल सकते हो व्यापक नॉलेज है, ठीक है, कंप्लीट नॉलेज है। एग्नोस्टिक कौन होता है? ऐसा पर्सन जो श्योर नहीं होता है कि भगवान होते हैं या नहीं होते हैं, ठीक है, इस बात को लेकर वो श्योर नहीं होता है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको Antonyms बताना है। आज का इजी पीजी वर्ड है स्वीट का। चार ऑप्शन है, डिलीशियस, प्लीजेंट, बीटर, स्पेशल। ठीक है, ये एक एल एक्स्ट्रा हो गया, ठीक है, ऐसा समझ लो करेक्टली इनकरेक्टली स्पेल्ड वाला सिचुएशन हो गया। तो आपका टाइम स्टार्ट होता है, आप फटाक से आंसर करना। दो से तीन सेकेंड का क्वेश्चन था, ठीक है, फिर भी मैं आपको दस सेकेंड दे रहा हूँ कि आप अच्छे से आंसर कर पाओ सोच समझ के। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो कोई चीज़ स्वीट है, उसका Antonyms क्या होगा? बीटर, डिलीशियस है, प्लीजेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट भी आपको Synonyms बताना है ट्रांसग्रेशन का, ये भी बहुत बार मैंने आपको करवाया है, ठीक है। चार ऑप्शन है, मेटामॉर्फोसिस, सक्सेस, वायलेशन, वर्च्यू। फटाक से आंसर करना बहुत ही इजी पीजी है। ssc ने भी बहुत बार पूछा ये वर्ड, अब तो बच्चों को याद भी हो गया है कि ये सारे वर्ड्स के Synonyms क्या होंगे, Antonyms क्या हो जाएंगे, ठीक है, सबको रटा रहता है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा। ट्रांसग्रेशन मतलब क्या होता है? उल्लंघन करना, किसी भी चीज का वायलेशन करना, ठीक है, ब्रीच करना, आउटरेज करना, आप बोल सकते हो ब्रीच, आउटरेज, ये सब क्या है, इसके Synonyms है। बात कर ले मेटामॉर्फोसिस की, तो इसका मतलब क्या होता है? रूपांतरण करना, किसी भी चीज का आप क्या करते हो, रूपांतरण कर देते हो, ट्रांसफॉर्म कर देते हो, मॉडिफाई कर देते हो, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है, ट्रांसफॉर्म करना, मॉडिफाई करना। सक्सेस आप सभी को पता है, सफलता। वर्च्यू मतलब क्या होता है? गुण, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। गुण बोल लो, प्रॉपर्टी बोल लो, गुण, प्रॉपर्टी, ठीक है, ये सब मैं आपको करवा रखा हूँ। क्वालिटी, ये तो बहुत बार करवाया, आप सभी को याद होगा। तो तीन चार और आप कमेंट में फटाक से बता दो इसके Synonyms. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपको क्या बताना है, अप्रोप्रिएट मीनिंग बताना है इस फ्रेज का, ठीक है। Throw caution to the wind, चार ऑप्शन है, act foolishly, spend lavishly, fight with wind, take risk. फटाक से आंसर करना।
आप क्या करो, चुनौती दे रहे हो, किसको? कॉशन दे रहे हो, धमकी दे रहे हो, किसको? विंड को। तो कौन कर सकता है? फटाक से आंसर करना। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही आंसर कर दिया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? टेक रिस्क, ठीक है। किसको? विंड को चुनौती दे रहे हो, मतलब आप रिस्क ले रहे हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको बताना है कि इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड कौन सा है। चार वर्ड, इलेगेंट, डोमिनेट, कैलिबर और करिश्मा। फटाक से आंसर करना, दस सेकेंड है, ठीक है। ये भी इजी वर्ड है। अगर आपको याद होगा कि मैं जब सी वाले आपको Synonyms Antonyms vocab पढ़ा रहा था वहाँ पे बताया था ये, तो आपको स्पेलिंग तो अभी तक याद हो गई होगी, ठीक है। तो इसका जो इसमें इनकरेक्टली स्पेल्ड है वो है करिश्मा, ठीक है। एच नहीं होता इसमें, ठीक है। क्या होगा सही? करिश्मा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट ये फिगर देखो, आपका होमवर्क क्वेश्चन है। क्या है? चीक बाय जॉ, इसका मतलब बताना है, ठीक है। क्या होता है इस ईडियम का मतलब चीक बाय जॉ, ठीक है। कमेंट में इसका मतलब भी बताना और ये भी बताना कि आउट ऑफ नाइन, नाइन क्वेश्चन थे, ठीक है, उसमें से आपका स्कोर क्या रहा ये बताना आप लोग ना भूले। और क्लास कैसा लगता है ये भी कमेंट में बताओ, और क्या इंप्रूवमेंट चाहिए आप ये भी सजेशन दे सकते हो कमेंट में, मैं हर किसी का कमेंट पढ़ता हूँ, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूले, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।